नमस्कार स्वागत है आपका देश की बेटियों को समर्पित हमारी खास पेशकश में मैं हूँ आपके साथ मीना शर्मा इस कारिक्रम में हम आपको ऐसी बेटियों से रूबरू कराते हैं जिनका जीवन संघर्ष का सफर है मगर उन बेटियों ने हार नहीं माली और आज वो अपनी शर्तों पर वो सब कुछ कर रही है जिसकी चर्चा दुनिया करती है आज में लिए राजस्तान की एक ऐसी ही बेटी से जिसने ग्लैमर की दुनिया का करियर छोड़ कर बे सहारा कमजोर लोगों के जीवन को समारने का फैसला किया हंसते खिलखिलाते बच्चों की ये चेहरे और खुले आसमान में उंची उडान के सपने मुश्किल ही आपको ये एहसास कराए कि ये अपनों के सताएं हैं और परिवार ने इन्हें हमेशा के लिए छोड़ दिया है क्योंकि इन बच्चों को मा से ज़्यादा दुलार दिया है मनन चतुरवेदी नहीं महज 40 साल की उम्रवाले इस महिला के परिवार में तकरीबन 110 सदस्य हैं और मनन इनकी मा भी है तो पिता भी दूसरों की जिन्दगी खुबसूरत बनाने वाली इस बेटी की कहाने किसी फिल्म से कम नहीं है मजबूरों की मदद करने का शौक अकसर इन्हें गरीबों की बस्ती में ले जाता था एक दिन ऐसी ही एक जगे साथ साल की बच्ची नाम मात्र की कपड़ों में बैठी हुई थी और उस शाम मनन बच्ची के साथ घर वापस लोटी आगले ही दिन उन्होंने अपने फैशन डिजाइनिंग के पेशे को तिलांजरी दिडाली और बैस ऐसे ही बच्चों और बे सहारा ओड़ों को आसरा देना मनन का मिशन बन गया और उस दिन से लेकर आज तक हर उस बच्चे को सहारा दिया जिसे अपनोंने इस क्रूर समास से लड़ने के लिए अकेला छोड़ दिया मनन बच्चों के लालन पालन के लिए छोटी-छोटी फिल्म प्रोड़क्शन करती हैं स्टेज शो कराती है हाथ से बनाए हुए सामान बेचती हैं और एक पत्रिका भी निकालती है यही नहीं अपनी बनाए हुई पैंटिंग्स के एग्जिविशन भी लगाती है और इन सब से जो रकम मिलती है उसी से मनन का लंबा चोड़ा परिवार चलता है कुछ अपनी महनत और कुछ मददगार लोगों से मिलने वाली डोनेशन यही है सुर्मन की बुणियाद उननी सो इठ्यानवे से शुरू हुआ मनन का घर सुर्मन महस एक अनाथा अश्रम नहीं है बलकि एक भरा पूरा परिवार यहां रहता है और परिवार की मुख्या के चार पक्के उसूल है पहला सरकार से मदद नहीं लेनी है दूसरा बच्चों को घर का बना खाना ही खिलाना है तीसरा किसी के उत्रे कपड़े मनसूर नहीं और चोथा इस घर में जो आया वो इसी परिवार का हो गया मनन के घर में सबसे छोटा बच्चा चंद महिनों का है तो सबसे बड़ा 24 साल का पिछले साल 29 दिसंबर को सुर्खियों में वो तबाईं जब 72 घंटे लगातार पेंटिंग की एंजिल ओफ लव अभियान चलाया अलग-अलग शहरों में मनन 24 घंटे लगातार पेंटिंग कर लोगों को जागरुक करती है ताकि समाज में कोई अनाथ और बे सहारा न रहे सब के सिर पे छथ हो और मनन का मन है कि बे सहारा बच्चों और और ओड़ों के लिए एक अलग गाउं बसाया जाए जहां सब खुली हवा में सांस ले सके और सपने उन्हीं के पूरे होते हैं जो सपने देखते हैं लिहाज़ा जल्द ही मनन का सपना पूरा होने जा रहा है शहर से दूर गुलाबी नगरी से सटे जैपुर की खुली आबो हवा में एक बड़ा प्लॉट खरीदा है जहां इस सपने को साकार करने जा रही है अबोध और ऐसा हाय बच्चों की चेहरों पर मुस्कान लाने वाली ये बेटी देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान है मनन बच्पन को सहेचने में जुटी है तो कल आपको मिलवाएंगे एक ऐसी ही और बेटी से ही बीजय को